करने वाली हुई है रोबो फिश का सो यह जो है वो टेक्नो रोबो फिश है जो की बिल्कुल नाच्रल जैसे दिखते हैं सो आप इसे डेकोरेट कर सकते हो अगर आपके पास कोई खाली ऐसा डबा टाइप होगा नहीं तो फिश टैंक होगा सो अगर आपके पास कोई खाली खिश टैंक पड़ा रहेगा तो आप इस उसमें आप sì मिनक करी और यह जो वो बिल्कुल जो नेचरिल फिश रहत हैं वह सी मिमिकरी करती है तो चलिए चल्दिसी से अंबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि यह कैसी है और अगर आपको बाई करना है तो आप S2S Amazon Store से बाई कर सकते हो मैंने लिंक डिक्स्रिप्शन में दी है अगर आपको इसे बाई करना है तो और हां गई सापी से अलग-अलग कलर्स डिजाइंस में कलेक्ट भी कर सकते हैं काफी फॉन टॉइस है और काफी अमेजिंग है तो यहापर मैंने फाइफ कलेक्ट की हैं और यह जो है वो फाइफ कलर्स मैंने लिये हैं तो यह देखिए ऐसे दिखेगे और इसके साथ आपको दो बैटरी भी मिलेगी तो अगर यह वाले जो खतम हो जाती है तो आप यह यूज कर सकते दूसरी वाले तो यह देखिए तो यहापर मैंने एक ग्रीन कलर की लिए है और एक पिंक है यह देखिए काफी ऑलसम है यह देखिए और यहापर यह ब्लू कलर की है और यहापर और एंच वाले भी है और यह वाले म मुझे पसंद है काफी मस देखते हैं यह देखिए मैं आपको इक प Other। करके दिखाते ओपन करके तो यह देखिए ऐसा यह package है आप इसे open कर सकते हों और यहाँ पर है हमारी fish यह देखिए काफी मस्त है यह देखिए और यहाँ पर इसकी tail है जो कि rubber की है और यहाँ पर आप आप देख सकतो यह black dot जो की sensor से सो अगर आप इसे ऐसी दबाएगे तो यह चलेगी तो आपको लगेगा कि अगर पाने में डालेगे तो यह चलेगे इना आपको तो इसे दबाना परेगा लेकिन आपको इसे दबा के पानी में छोड़ देनी है यह अपने आप चले की यह देखिए और नीची हाँ से आप स्कुरूड्राइबर को निकाल के इसमें यह एक्स्ट्रा बैटरी दी है दो बैटरी दी है सो आप यह इसमें डाल सकते यह आपको एक्स्ट्री एक्स्ट्रा बैटरी देती है अभी दूसरे भी अंबॉक्स कर लेते हैं यहाँ पर पिंक वाली है यहाँ पर रेड वाली है और यहाँ पर ग्रीन वाली है वाली है यहाँ बाली है यह बाली है इसका यहाँ अरेज़ बू आली है और यहाँ ब्लू बाली न दिखिये और यहाँ गाली मुझे पिंक वाली काफे पसन आए इसके डिजाइन मसते हिरा देख लए पर हमारे पिंक फिश ağर यहाँ आसा ऩली मुझे इसके डिजाइन काफी मसत हिर बमाता तो यहाँ पर हमारे ने काले maximum wordt만 और जारे यहाँ सै मुझे काफ़ सारे एक्स्ट्रा पैट्रिस भी मिले है तो अगर इस पैट्रिस खंदब हो जाते हैं तो मैं यह डा सकती हुए देखिए सो काफी अच्छी बात है है सो यहाँ पर जो संसर है उससे आपको इसे दबाना परते दोनुन साइट से देखिए दबाया थी चलने लगती है यह देखिए तो इसे दबाकर आपको पानी में डालना या अपने आप चलने लगेगी और निचे आपको यह दिख रहा होगा तो इसे स्कुरूड्राइवर को निकाल कर आप इसमें बैटरी डाल सकते हो अगर यह खतम हो जाती है तो चलिए अभी इसे पानी में डाल कर देखते हैं तो मेरे पास तो एक एमटी फिश टैंग था तो मैं उसमें डालो कि चलिए अभी फिश को पानी में डालते हैं वोो फिश को डालना है और देखते हैं कि यह कैसे वर्ग होते हैं घुक्ष एक आपर मैंने धess टіंग, रेडि कर दिया हैं अभी हम अब हमारे फिश डालते हैं सबसे पहले हम और यह ज्सक्काशalledीट हो गयदके देखे केसे वर्ग हो रही है इसा लगता है कि यह शिश्री है तो काफी मस्त है और छोटे बच्चे से खेल सकते हैं और काफी अमेजिंग है अट्रैक्टिव है और आप इसे डेकॉरेट कर सकते हैं सो अभी हम दूसरी वाली डालते हैं यह देखिए यह वाले प्लेट यहाँ पर मैंने रेडवाली डालती है चलिए अभी दूसरी वालते हैं सब यहाँ पर हमारे प्लो कदर की फिश्वाल पर है और यहाँ पर हमारे प्रीन वाली फिश देखिए इसा लगता है कि रियल फिश है और काफी मस्त अट्रैक्टिव दिखता है यह देखिए और काफी मस्त वर्क होता है काफी एट्रैक्टिव है छुटे बच्चे से खेल सकते काफी अमेजिंग है सो गैस यह देखिए कितने मस्त और अमेजिंग दिख रही है यह देखिए कलरफुल कलर्स है इसके कलरफुल फिशेस है और काफी मस्त वर्क हो रहे है और वो भी यह सिर्फ और सिर्फ रोबोट है यह देखिए काफी मस्त देख रहे है यह देखिए सो गैस यह देखिए काफी मस्त देख रहे है यह देखिए कितने मस्त और कलरफुल है यह फिश और ओसम डिजाइन भी है इसमें और काफी मस्त अट्राक्टिव है यह देखिए काफी औसम और अट्रैक्टिव यह फिश और वह भी रोगोटिक है तो काफी मस्त है यह देखिए और मुझे तो यह काफी पसंद है और अगर आपको मेरा विडियो पसंद आए हो तो प्लिज लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना और अगर आपको यह रोगोटिक फिश बाई करने हो तो लिंक मेंने डिप्सक्रिप्शन में दी है आप वहां से बाई कर सकते हो इसे